सो गाइस, क्या आप लोग भी अपने PENDRIVE की फ़ोटो video अपने laptop में डालना चाहते हैं, या laptop की फ़ोटो video जो भी हैं आप अपने PENDRIVE में डालना चाहते हैं, या फिर फ़ोन की फ़ोटो video आप PENDRIVE में डालना चाहते हैं, laptop की डालना चाहते हैं, वो सभी चीज़ आप कर सकते हैं सिर्फ इस वीडियो की सहायता से। कैसे, आइए जानते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, अगर आप laptop की video PENDRIVE में डालना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, फिर बताऊंगा PENDRIVE की video laptop में डालना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे। सबसे पहले इस डोंगल को आप इसके साथ कनेक्ट कर दीजिएगा इस तरीके से, अगर आपके पास laptop है तो ठीक है। ये देखिए कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर हमारा शो हो चुका है। तो इस तरीके से हम इसको कनेक्ट करके यहाँ पर रख देते हैं। अब करना क्या होगा, आपके पास माउस होगा तो माउस को आप इस तरीके से स्लाइड करेंगे, और या फिर आपके laptop के अंदर विंडो ऑप्शन होता है बटन, ये देख सकते हैं, इसको आप पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से मेनू दिख जाएगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए फाइल मैनेजर को आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप फाइल मैनेजर को सेलेक्ट करते हैं, अब यहाँ पर देखिए हमारा ये फर्स्ट क्लोज आ गया है। अब यहाँ पर आपको फिर से विंडो के ऊपर क्लिक करना होगा और फिर से फाइल मैनेजर को सेलेक्ट करना होगा। देखिए दो ऑप्शन हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आपका जो भी यूएसबी है, जैसे कि मेरा ये PENDRIVE है, देखिए ये यूएसबी जी है, ये मेरा PENDRIVE है। PENDRIVE को ओपन करेंगे, ओके ओपन कर लिया। अब यहाँ पर हम दोबारा से विंडो क्लिक करेंगे और फाइल में आएंगे। देखिए दो फाइल हमारी हो चुकी हैं, यहाँ पर ये कन्वर्ट कर दी, फर्स्ट एंड सेकंड। ये हमारी PENDRIVE वाली है और ये जो है हमारी laptop वाली है। तो अब हम करेंगे क्या, यहाँ पर laptop की कोई भी एक फ़ाइल को ओपन करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम दिस पीसी के अंदर ऑन कर लेते हैं। ये हमारी डिस्क वाली जो है खाली पड़ी है, इसको ऑन कर लेते हैं, ठीक है। ऑन करने के बाद यहाँ पर हम आ चुके हैं। अब आ चुके हैं। अब यहाँ पर मान लीजिए ये हम video के अंदर चलते हैं, ये हमारी laptop की PENDRIVE की video है जिन्हें laptop के अंदर इनपुट करना चाहते हैं। तो इसको हम उठाएंगे यहाँ से और ऐसे रख देंगे। तो ये देखिए इधर की video हमारी इधर आ चुकी है। अगर laptop की video है आप PENDRIVE में ले जाना चाहते हो, इस तरीके से उठा के इधर रख देंगे। देखिए ये आपकी रिप्लेस हो जाएगी तो नहीं हो पाएगी। तो आपको यहाँ पर इस फाइल को ले जाना चाहते हैं तो सॉरी मिस्टेक हो गया गलती से, आप इसको ओपन कर लीजिए, जो भी इसके अंदर फोटो video हो उसको उठा के आप इस तरीके से रख दीजिए। देखिए इधर की video हमारी इधर आ चुकी है, इधर की video इधर आ चुकी है। अब अगर आपके फ़ोन की video फ़ोटो laptop में ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लगेगा कनेक्टर टू कनेक्टर, यानी कि टाइप सी सी है तो टाइप सी आपका laptop भी ओपन होना चाहिए, तभी आपका यहाँ पर ये वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा, ठीक है मेरे दोस्त। और यहाँ पर मैं आपको एक तरीका और बता देता हूँ जिसको आप यहाँ पर ला सकते हैं। आप यहाँ पर ये जो आपका laptop है इसके थ्री डॉट दबाकर आप इसको कुट भी कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर आपको कुट करने का ऑप्शन आता है, कॉपी करने का आता है, शेयर करने का आता है। तो आप शेयर पर क्लिक करके आप इसे अपने जीमेल के थ्रू, मेल के थ्रू या फिर माइक्रोसॉफ्ट व्हाट्सएप के थ्रू भी इसे आप अपने ग्रुप में या फिर अपने PENDRIVE के अंदर तो नहीं भेज पाएंगे, लेकिन हाँ आप व्हाट्सएप अपने फ़ोन के अंदर आसानी से ला सकते हैं। तो आपको ये हमारी video कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। video अच्छी लगती है तो video को लाइक ज़रूर करिएगा।